हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं UTS App के बारे में बात करने वाला हूं। UTS App की मदद से आप अपना local train ticket, general express general ticket एवं प्लेटफॉर्म टिकट आप खुद से अपने मोबाइल से कर पाएंगे। जो कि UTS App आप अपने मोबाइल अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर में जाकर आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप UTS App को ओपन करेंगे। ओपन होते ही आप सबसे ऊपर कॉर्नर में लॉगिन का ऑप्शन देखेंगे। लॉगिन का ऑप्शन पे जाते ही आपको एक लॉगिन और रजिस्टर का ऑप्शन आएगा। अगर आपने पहले से आप UTS App में रजिस्टर कर चुके हैं तो सिंपली आप अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड देकर लॉगिन करना है, जैसे कि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। अगर आपने पहली बार रजिस्टर कर रहे हैं तो आप अपना मोबाइल नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ देकर आप एक पासवर्ड जनरेट करके रजिस्टर कर सकते हैं। सिंपली आप कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमको प्लीज़ कमेंट करें ताकि मैं इस पर भी एक वीडियो बनाऊं, बनाकर अपलोड करके आपको दिखा सकूं। सो दोस्तों मैं अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड देकर लॉगिन कर रहा हूं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैं UTS App अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन कर चुका हूं। सबसे पहले मैं आप normal booking, quick booking, platform booking, season booking एवं क्यूआर बुकिंग आप देख पा रहे हैं। सब हम लोगों को ज़्यादातर नॉर्मल बुकिंग और प्लेटफॉर्म बुकिंग का ज़रूरत पड़ता है, जो कि नॉर्मल बुकिंग और प्लेटफॉर्म बुकिंग दोनों ही सेम प्रोसेस से बुकिंग होता है। जैसे कि मैं नॉर्मल बुकिंग करने वाला हूँ, बुकिंग करके आपको दिखा रहा हूँ। नॉर्मल बुकिंग पर क्लिक करते ही आपको दो ऑप्शन दिखेगा, books and travels paperless, books and print paper. इन दोनों का मतलब ये है कि अगर हम बुक्स एंड ट्रेवल्स पे क्लिक करके टिकट बुक करते हैं तो मैं अपना मोबाइल फ़ोन के द्वारा ट्रेवल्स कर सकता हूँ। अगर मैं बुक्स एंड प्रिंट के ऑप्शन पे टिकट बुक करता हूँ तो हमें प्रिंट आउट निकाल कर ट्रेवल्स करना होगा। तो मैं पेपरलेस बुकिंग करता हूँ, जो कि मैं अपना मोबाइल फ़ोन के द्वारा ट्रेवल्स करना चाहता हूँ। बुक्स एंड ट्रेवल्स पे क्लिक करने के बाद फ्रॉम टू, आप कहाँ से कहाँ जाना चाहते हैं वो आप इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। हमें नेक्स्ट करते ही जैसे कि मैं देख आप जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें एडल्ट एक बार में चार लोगों का बुकिंग हो पाएगा और एक बार में चार बच्चों का बुकिंग हो पाएगा। जैसे कि हम अकेले सफ़र करने वाले हैं, इसलिए मैं एक पर ही क्लिक करता हूँ। इसके बाद आप टाइप टिकट टाइप देख पा रहे हैं, इसमें जर्नी रिटर्न, आप रिटर्न जर्नी भी कर सकते हैं इस ऐप की मदद से।
इसके बाद ट्रेन टाइप ऑर्डिनरी ही सिलेक्टेड रहता है, क्लास सेकंड क्लास ही सिलेक्टेड रहता है। और आप पेमेंट टाइप, आप वॉलेट से पेमेंट करना चाहते हैं या debit card, credit card, net banking या यूपीआई से। तो दोस्तों मैं अपना वॉलेट से ही टिकट बुक करना चाहता हूं। तो चलिए हम गेट फेयर पे क्लिक करते हैं। गेट फेयर पर क्लिक करते ही आप देख पा रहे हैं टिकट समरी ओपन हो चुकी है। इसमें बस मेरे को टोटल रिटर्निंग टिकट्स का कितना फेयर लग रहा है शो हो रहा है। इसके बाद हम अपना बुक करेंगे। बुक टिकट पर क्लिक करके हम अपना टिकट जनरेट कर लेते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हमारा टिकट जनरेट सक्सेसफुली हो चुका है। सेम इसी तरह से आप प्लेटफॉर्म बुकिंग भी कर सकते हैं। सो I hope कि आपको मेरा वीडियो ये काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारा अगला वीडियो आप तक पहुँच सके।